जून में अनलॉक 1 के दौरान इकोनॉमी के पटरी पर लौटने के मजबूत संकेत मिले थे। खुद सरकार और फिर आरबीआई ने भी इस पर अपनी पीठ थपथपाई थी। आरबीआई गवर्नर ने तो बीते हफ्ते ही दावा किया था कि आर्थिक गतिविधियों में जून महीने में जोश भर चुका है।
The policy measures, that is monetary, fiscal, regulatory and structural reforms, provide the enabling conditions for a speedier recovery in the economic activity while minimizing the near-term disruption.
लेकिन ये जोश तब था जब लॉकडाउन की तेजी से विदाई हो रही थी। जुलाई के आगाज के साथ ही कई राज्यों के अलग अलग इलाकों में फिर से लॉकडाउन का प्रयोग दोहराया जाने लगा। इसे कोरोना की रोकथाम का अचूक हथियार मानकर सरकारें इस्तेमाल कर रही हैं, लेकिन इस हथियार से कोरोना काबू आए या ना आए, अर्थव्यवस्था जरूर बेकाबू हो जाती है। दरअसल जून में आर्थिक गतिविधियों और बिक्री बढ़ने की जो खबरें आई थी वो बीते एक हफ्ते में दोबारा घटने लगी। लॉकडाउन वाले इलाकों के रिटेल स्टोर्स में वीकेंड बिक्री में 30 से 35% की गिरावट आई है। जुलाई में जून के मुकाबले मोबाइल फोन की बिक्री 30 से 40% कम हुई है। लॉकडाउन वाले शहरों में गाड़ियों की बिक्री पर 10% की गिरावट आने का दावा ऑटो कंपनियां कर रही हैं। असल में ऐसा नहीं है कि लोग केवल वीकेंड पर ही खरीदारी के लिए निकलते हैं और मार्केट बंद होने से वो कुछ खरीद नहीं पाते। दरअसल इसकी वजह है लॉकडाउन के चलते सेंटीमेंट्स कमजोर होना। ऐसे में लोग भविष्य की चिंता से घबराकर खर्च करने से बचते हैं। इससे कारोबार को बड़ा झटका लगा है और वो भी तब जब ज्यादातर कंपनियों में पूरी क्षमता के साथ काम होने लगा था। एलजी के देश भर में जहां 85% स्टोर्स खुले हैं, वहीं मुंबई में पाबंदियों के असर से केवल 25% स्टोर ही खुल पाए हैं। यही हाल दूसरे सेक्टर्स का है, जिससे consumer durables, smartphones, automobiles, e commerce sector को तगड़ा नुकसान हो रहा है। दावा किया जा रहा है कि इससे जुलाई के एक हफ्ते में ही बिक्री 25 से 30% तक लुढ़क गई है। ये तो शुरुआती आंकड़े हैं जब यूपी बेंगलोर में प्रयोग के तौर पर 2 दिन का लॉकडाउन लगाया गया था। अब बेंगलुरु में 14 से लेकर 22 जुलाई तक लॉकडाउन लागू रहेगा। यूपी में जुलाई में हर वीकेंड पर लॉकडाउन रहेगा। ऐसे में बिक्री में गिरावट के ये शुरुआती आंकड़े जुलाई से सितंबर तिमाही पर बेहद बुरा असर डाल सकते हैं।